हलो और नमस्कार दोस्तो मेरा नामे निखिल और मैं आज आप सभी लोग के भी चेकले वीडियो के साथ आया हूँ तो दोस्तो आज का इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे स्टेर केस को कैसे डिजाइन करते हैं AutoCAD में तो आप लोग को वीडियो को complete देखना है ब्सकिप के वार विडियो अगर अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक करना मत बुलना तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटा से रिक्वेस्ट है वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करो अपने सभी फ्रेंड्स में तो एक बड़ फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे स्टेडीपी चैनल में और दोस्तों अगर आपने अभी तक स्टेर केस का पिछली वाली वीडियो नहीं देखा है तो उसको जाके जरूर देखो उपर में आपको उस वीडियो का लिंक दिख रहा होगा आप सिंप्ली जाओ और वहां से जरूर देखो क्योंकि मैंने उस वीडियो में एक बिल्कुल भी बेसिक से लेके एक हाई लेवल तक बताया है तो उस वीडियो को जरूर जाके देखो और दोस्तों एक चोटा सा रिक्वेस्ट है आप सभी लोग से अगर हमारे स्टीटीपी चैनल पर फॉस्टाइम भीजिट करते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो साथी साथ गहंटे को भी दवाना मत भूलना ताकि आपको नई टेक्निकल सभी वीडियो के अपडेट आपके मुआल पर जल से जल मिल सके और दोस्तों जैसा कि आप लोगों को याद होगा कि हम लोगों ने एक प्लान ड्रॉ किया था उस प्लान में मैंने आपको फूल डिटेल में विशट को ड्रॉ कर लिया था बस इसमें हम लोगों का बचा हुआ था इस अ गर्डिण का है कि यह हो तो उसको जाके जरूर फॉलो करो डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक दिया गया आप सिंपली जाओ और वहां से ज्वाइन एवं फॉलो जरूर करो क्योंकि उसको फॉलो एवं ज्वाइन करने से आप ही लोगों को बहुत ज्यादा होने वाला है तो आप भूलना मत जो आई नेवं फॉलो करने तो चलिए दोस्तों विडिया देर कियोए वीडियो को सुरू करते हैं और मैं आप लोगों को सिखा था हूं AutoCAD में कैसे ड्रॉ करते हैं staircase को स्वागत है आप सभी लोगों का AutoCAD की दुनिया में तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को मैंने your line क्या है कितना शाय के Link का fallencrire अफे राहे और फिर हम लोग लंडिंग कितना है एं ध है लंडिंग रिट को फैस। ने सभी चीज deserve बढ़ा के है ? अगर आपने लोग फिडियो नहीं देखा यह जहा दो जब जा के सब तक आप लोगों को कुछ भी समझ्में नहीं आए इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इससे प्रिवेस वाली वीडियो जाके ज़रूर देखें तो दोस्तो चलिए अब हम लोग अर्टोकाइड में स्टेर केस को ड्रॉ करना सीखते हैं तो दोस्तो जैसा कि मैंने यहां पर पूरी तरह से डिलीट कर दिया है फ चीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो यहां पर स्टेर केस को हम लोग सुरू कहां से करेंगे आटोकाइड में चलिए मैं आप लोग को बता हम लोग सुरू जो है लैंडिंग लेंथ या फ्लाइट वीर्थ जितना हम लोग पहले लेते थे उसको पहले हम लोग ले ले देख सकते हैं मीरा यह भी आपढ़ने यह सब चीज बता होगा शेर आपको एक्टरप्रेस कर लेनाई फिर इंटरप्रेस करके फिर आपको यहां पर जाके और इसमें आप लोगो को सटा आके यहां पे left click कर लेना है तो यहां पर ले चुका है और फिर हम लोग escape करके इस command से बाहर आ जाएंगे तो देख सकते हो कि मेरे सामने यहां पर landing length जो है या flight width हम लोग यहां पर ले चुके हैं लेंगे तो हम लोगों नेक आपका साइज मैं लिया था उसी का आफशेट कि दसंटने कर लेंगे Share लेंगे तो यहां पर ले चुका है तो हम लोग कितना लेना है तो 9 आपको 9 टाइब करके इंच्ट्रेंगे के लिए shift के साथ fit वाला बटन को प्रेस करेंगे और फिर से इंटर का यूज कर देंगे तो देख सकते हो कि मेरा यहां पर ले चुका है फिर हम लोग अब पूछा जा रहा है कि किसका आपको offset लेना है तो इस लाइंग का लेना आप फिर फिर लेप्ट क्लिक करके फिर इधा कितना तक लेना है तो मेरा जो first flight में number of trade कितना था तो 10 तो 10 यहां पर ले लेंगे तो किता हो गया तीन ले लिया फिर से 4 5 6 7 8 9 10 यहां पर 10 ले चुका है फिर हम लोग इस command से बाहर निकलने के लिए escape को यूज कर लेंगे escape प्रेस करेंगे फिर हम लोग यहां पर बाहर आ च प्रेस करेंगे फिर आप लोगो को क्या करना है इस लाइन को ले जाके फिर आपको यहां पर ले जाना है इस लाइन के मीड़ पॉइंट पर ले जाना है जैसे ही ले जाएंगे फिर आपको left click करके फिर नीचे यहां तक आप लोगो को मिला देना है मिला के और यहां से आप फर्स्ट फ्लाइट में था दस था तो दस गिल लेंगे यहां पर तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यहां पर दस मेरा यह नमबर अफ ट्रेड आ गया फिर हम लोग का इधर कितना हो जाएगा तो जैसा कि मेरा नमबर अफ राइजर टोटल कितना आया था तो बित रूफ लेकर नाइंटी राइगा था तो मेरा नमबर अफ ट्रेड इतना आ जाएगा एटीन आ जाएगा जैसे कि मैंने आप लोग को वहां पीडिएफ में गिनवाया भी था तो यहां तक तो मेरा दस हो गया फिर हम लोग एगा आरह बारह तेरह च्वादरह पंदरह स सकते हैं तो मेरा number of trade है फिर हम से बाहर आएंगे तो यहां पर देख सकते हो कि हम लोग नेढस को ड्रॉआ कर लिया है और दोस्तो यह जो ने यह जू राइन आप लोगों को दिख रहा हैं तो तो जैसा कि मैने एक point आप लोगों को बताया था कि first flight और second flight के बीच का जो distance हम लोग provide करते हैं के तक provide करते हैं सारे 4 इंची से लेके 6 इंची तक provide करते हैं तो मैंने पास यहाँ पर space नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर provide नहीं किया है अगर आपका पास space हो तो आप provide करो अगर आपको पास नहीं है तो आप नहीं भी कर सकते हो तो I think आप लोग को इस तेर के सच्छे से design करने आ गया हो और दोस्तो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ कि जो हम लोगों नहीं यहाँ पर draw की आई क्या यह हम लोगों का सई है तो हम लोग इसको मेजर कर लेंगे तो दोस्तो एक इसमें मैं आप लोग कमांड बताऊंगा उस कमांड का नाम है dimension style इसका shortcut की है dli तो आपको keyboard का dli आपको type करके interface कर लेना है इंटर जैसे ही paste करेंगे तो आप लोगों को जो भी distance आप लोगों को measure करना तो उस distance पर click करेंगे फिर इस distance पर click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा यहाँ पर 4 feet है तो मैंने हम लोगों ने 4 feet लिया था तो यहाँ पर देख सकते है कि मेरा 4 feet आ चुका ह है फिर हम लोग जानते हैं कि सप्तis को हम लोग नए कितना बैंक ऍटर अंक है तो फिर से हम लोग डियालाइटkung करके इंटरपेस कर लेंगे और हम लोग क्या करेंगे इस पाइंट से लेकर इस क्लिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हो कि मैं लोगों ने टेर्केस को डिजाइन के फिर हम लोग यह जानते हैं कि इस दोनों का स्पेसिंग जो है वह है कि नहीं तो दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोग बताया कि जो कमांड आप यूज करते हो जैसे जस्ट पहले आपने यहां पर देख सेचे से जिन आप लोगो मुझानाग हो कि हम लोगों ने जो भी यहां पर रिप ल्याम पर 100 पर संघगा हो और शन्च परसनलने। TDP का सारा information वहाँ पर provide करता हूँ तो I think आप लोगों को समझ में आ गया हो और दोस्तों आप सभी लोग से एक छोटा से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जादा से जादे आप लोग सेयर करो यूटूब पर जितने भी बच्चे स्टेरकेस को सीखने आये तो उन सभी को problem न लिखते हैं तो इन सभी चीज का हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे तो मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जाजात चाता हूँ स्वास्त रहें आपने और अपने परिवेल का ज्यादा ज्यादा ख्यार लखे सो थैंक्यू सो मच्छ दोस्तों झाल